Maldives के राष्ट्रपति Mohamed Muizzu बहुत जल्द भारत की आधिकारिक यात्रा पर आने वाले हैं, जिसे सियासी हलचल तेज हो गई है, क्योंकि ये वही मुइज्जू हैं जो Maldives में India आउट का कैंपेन चलाकर सत्ता में आए हैं। लेकिन कुछ महीने के अंदर ही Maldives की सारी की सारी हेकड़ी निकल गई। तो चलिए, क्या है पूरी कहानी, सब कुछ आपको बताते हैं। नमस्कार, capital TV में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट।
Maldives के राष्ट्रपति का भारत दौरा क्यों है अहम? क्या डैमेज कंट्रोल करना चाहते हैं राष्ट्रपति मोइजू?
Maldives के राष्ट्रपति Mohamed Muizzu भारत के दौरे पर जल्द आने वाले हैं। ये जानकारी Maldives के राष्ट्रपति कार्यालय की प्रमुख प्रवक्ता हीना वलीद ने दी। लेकिन ये दौरा होता उससे पहले ही Maldives सरकार की दो जूनियर मंत्रियों यानी कि मरियम शियाउना और मालशा शरीफ ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। ये दोनों वही मंत्री हैं जिन्हें इसी साल जनवरी में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर आपत्तिजनक टिप्पणी करने के बाद निलंबित कर दिया था। दरअसल Maldives में राष्ट्रपति Mohamed Muizzu ने अपने चुनावी अभियान के दौरान ही India आउट का नारा दिया था। मुइज्जू को चीन के प्रति झुकाव रखने वाला नेता माना जाता है।
कैसे है भारत और Maldives के संबंध?
मुइज्जू की सत्ता संभालते ही भारत के साथ Maldives के राजनयिक संबंधों में तनाव की स्थिति बन गई थी, लेकिन ये विवाद तब और बड़ा हुआ जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसी साल लक्षद्वीप का दौरा किया था। उन्होंने इसकी कुछ तस्वीरें पोस्ट की और भारतीयों से लक्षद्वीप घूमकर आने की बात भी कही। इस पर सोशल मीडिया पर Maldives की बजाय लक्षद्वीप जाने की चर्चा ने जोर पकड़ा, लेकिन पीएम मोदी की तस्वीरों पर मुइज्जू सरकार में मंत्री मरियम शियाउना ने आपत्तिजनक ट्वीट किए थे। उन्होंने पीएम मोदी को इसराइल से जोड़ते हुए निशाने पर लिया था। उस समय दोनों मंत्रियों को निलंबित कर दिया था, लेकिन Maldives को इस विवाद की कीमत अपनी अर्थव्यवस्था का सबसे बड़ा आधार यानी टूरिज्म सेक्टर में आई सुस्ती से चुकाना पड़ा था। Maldives आने वाले भारतीयों की संख्या घटी। Maldives पर्यटन विभाग के आंकड़ों के मुताबिक जनवरी 2024 में करीब 13,000 भारतीय Maldives घूमने गए, लेकिन ये आंकड़ा 2023 के जनवरी महीने में 17,000 से अधिक था। इसके बाद Mohamed Muizzu ने Maldives में मौजूद भारतीय सैनिकों को भी चरणबद्ध तरीके से वापस भारत भेजने का फैसला किया। लेकिन इसी साल जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तीसरी बार अपने पद की शपथ ली तो Mohamed Muizzu भी नई दिल्ली पहुंचे। भारत और Maldives के मौजूदा संबंधों पर जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में अंतर्राष्ट्रीय मामलों के प्रोफेसर हेपीमोन जैकब ने कहा कि नेपाल और भूटान की तरह ही बीते दशक में भारत के साथ Maldives के साथ ज्यादा पेचीदा हो गए हैं, क्योंकि चीन ने दक्षिण एशिया में अपना प्रभाव बढ़ा लिया है। हाल ही के घटनाक्रम में बांग्लादेश भी अब भारत के लिए उतना अनुकूल नहीं दिख रहा है। उन्होंने कहा कि भारत को सोच समझकर प्रतिक्रिया देनी होगी, क्योंकि चीन अपने पड़ोस में अपनी भूमिका बढ़ा रहा है। ऐसे में एक जिम्मेदार महाशक्ति बनने की आशंका रखने वाले देश को खुद से एक सवाल पूछना चाहिए कि वो किस तरह छोटे पड़ोसियों के साथ एक मजबूत साझेदारी बना सकता है।
राष्ट्रपति मोइज्जू का India आउट कैंपेन।
राष्ट्रपति Mohamed Muizzu ने Maldives की सत्ता में आने के बाद भारत से दूरी बनाने के संकेत दिए थे। जैसे इससे पहले Maldives में जब भी कोई राष्ट्रपति बनता तो उनका पहला दौरा भारत का होता था, मगर राष्ट्रपति Mohamed Muizzu ने पहला विदेश दौरा तुर्की का किया था। Mohamed Muizzu ने Maldives की सत्ता में आने से पहले India आउट कैंपेन चलाया था। मुइज्जू ने यह वादा किया था कि यदि वो सत्ता में आएंगे तो Maldives की जमीन से भारतीय सैनिकों को हटाएंगे और भारत से व्यापारिक रिश्ते भी संतुलित करेंगे। सितंबर 2023 में Maldives में राष्ट्रपति चुनाव हुए थे। इसमें विपक्ष के संयुक्त उम्मीदवार Mohamed Muizzu की जीत हुई थी। वो राष्ट्रपति बनने से पहले Maldives की राजधानी माले के मेयर थे। उन्होंने नवंबर 2023 में Maldives के आठवें राष्ट्रपति के तौर पर शपथ ली थी।
Maldives और भारत के संबंधों में बदलाव।
भारत और Maldives के संबंधों के मामले में Jindal school of international affairs में स्टैटिक एंड इंटरनेशनल एनालिस्टिक विभाग के dean professor doctor Mohan Kumar इसका दूसरा पहलू बताते हैं। वो कहते हैं कि एक साल पहले Maldives के साथ संबंधों को लेकर भारत ने जिस तरह की परिस्थितियों का सामना किया था, उनमें अब एक बड़ा बदलाव देखने को मिल रहा है। एक बार फिर भारत और Maldives के संबंध रास्ते पर लौटते दिखाई दे रहे हैं। ये दोनों देशों के लिए एक अच्छा संकेत है। Maldives के राष्ट्रपति Mohamed Muizzu के बदले रवैये को लेकर प्रोफेसर मोहन कुमार कहते हैं कि Maldives को ये बात समझ में आ चुकी है कि यदि भारत के साथ उनके संबंध बिगड़ते हैं तो इसका Maldives पर बुरा असर पड़ेगा। वही यही वजह है कि Maldives ने अब अपनी रणनीति में बदलाव किया है। अब उसकी कोशिश भारत और चीन के अलावा बाकी देशों के साथ भी संतुलित स्थापित करते हुए आगे बढ़ने की है, ताकि उनके हितों का नुकसान न हो, क्योंकि समय के साथ साथ Maldives को ये एहसास हो चुका है कि भारत से संबंध पूरी तरह खत्म करके उसको किसी भी तरह से फायदा नहीं होने वाला है।
हिंद महासागर का क्या है कनेक्शन?
भारत और Maldives के संबंधों के बीच हिंद महासागर में चीन की बढ़ती दिलचस्पी को लेकर प्रोफेसर कुमार कहते हैं कि हिंद महासागर में चीन की बढ़ती दिलचस्पी केवल व्यापार तक सीमित नहीं है, दरअसल ये चीन की बड़ी रणनीति का हिस्सा है। क्यों? क्योंकि हिंद महासागर का इलाका भारत के व्यापारिक हितों के लिए लिहाजे से महत्वपूर्ण है। हिंद महासागर में भारत का अहम समुद्री पड़ोसी देश है Maldives. भारत की रणनीति के लिहाजे से Maldives की भौगोलिक स्थिति बहुत अहम है। Maldives हिंद महासागर के बड़े समुद्री रास्तों के पास स्थित है। इन्हीं रास्तों से अंतर्राष्ट्रीय व्यापार होता है। खाड़ी के देशों से भारत के ऊर्जा की आपूर्ति इसी रास्ते से होती है। भारत सरकार के विदेश मंत्रालय की वेबसाइट पर मौजूद जानकारी के मुताबिक भारत के व्यापार का 50% हिस्सा हिंद प्रशांत क्षेत्र से केंद्रित है। हिंद महासागर में भारत का नब्बे फीसदी कारोबार होता है। हिंद महासागर में भारत और Maldives के अलावा चीन की बढ़ती दिलचस्पी को लेकर वरिष्ठ पत्रकार अखिलेश पुरोहित कहते हैं कि एशिया में चीन हमेशा से भारत को एक बड़ी चुनौती के रूप में देखता आया है। यही वजह है कि चीन अक्सर भारत को किसी न किसी तरह से घेरने की कोशिश करता रहा है। हिंद महासागर में बढ़ती रुचि भी इसी रणनीति का एक हिस्सा है। दरअसल चीन इसके तहत हिंद महासागर के आसपास के देशों में बंदरगाहों और बुनियादी ढांचे का निर्माण करना चाहता है ताकि समय आने पर वो इनका इस्तेमाल अपने फायदे के लिए कर सके।
Maldives भारत के साथ संबंधों को सामान्य करना चाहता है।
Maldives के राष्ट्रपति Mohamed Muizzu के भारत की आधिकारिक यात्रा पर आने से पहले वहां की दो मंत्रियों के इस्तीफे देने के मामले पर अखिलेश पुरोहित कहते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी पर विवादित टिप्पणी करने वाले Maldives सरकार की दो मंत्रियों का इस्तीफा देना और इसके बाद राष्ट्रपति Mohamed Muizzu का भारत का आधिकारिक दौरा करने की बात कहना कोई संयोग नहीं है, बल्कि ये साफ संदेश है कि Maldives अब भारत के साथ संबंधों को सामान्य करना चाहता है। हालांकि उनकी ये यात्रा भारत के लिए किस तरह से जरूरी है, इसके जवाब में पुरोहित कहते हैं कि Maldives की आय का बड़ा हिस्सा टूरिज्म पर बेस्ड है, लेकिन जब Maldives के मंत्रियों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर विवादित टिप्पणी की थी, तब सोशल मीडिया पर Maldives के खिलाफ जो माहौल बना था उससे Maldives को आर्थिक तौर पर बड़ा नुकसान हुआ था। Maldives फिर वैसी स्थिति का सामना नहीं करना चाहता है। यही कारण है कि वो भारत के साथ संबंधों को सामान्य करने की दिशा में कदम बढ़ा रहा है।
मदद के लिए तैयार है भारत।
वहीं दूसरी तरफ भारत सरकार अपने पड़ोसी देश Maldives को आपातकालीन आर्थिक सहायता देने के लिए तैयार है। Maldives पर इस समय sukuk default का खतरा मंडरा रहा है और भारत एक अच्छे पड़ोसी की भूमिका को निभाने के लिए तैयार है। भारतीय अधिकारियों के अनुसार Maldives भारतीय Reserve Bank के मुद्रा विनिमय कार्यक्रम के अंतर्गत 400 मिलियन डॉलर का तुरंत लाभ उठा सकता है। ये कार्यक्रम क्षेत्रीय देशों को सहायता उपलब्ध कराता है। अधिकारियों के मुताबिक भारत ने 2019 में Maldives को 800 मिलियन डॉलर की credit line दी थी। इस समय Maldives इस credit line के आधार पर लंबे समय के लिए लोन भी मांग सकता है। हालांकि ये अभी तक स्पष्ट नहीं है कि Maldives सरकार ने भारत से मदद मांगी है या नहीं, लेकिन ब्लूमबर्ग में छपी रिपोर्ट के मुताबिक आने वाले हफ्तों में राष्ट्रपति Mohamed Muizzu की भारत यात्रा के दौरान वो इस मामले पर चर्चा कर सकते हैं। भारत से इस आपातकालीन सहायता से Maldives को अपने विदेशी कर्जों की अगली किस्त चुकाने में मदद मिलेगी, जो कि इस समय पर उसके ऊपर इस्लामिक बॉन्ड डिफॉल्ट का खतरा मंडरा रहा है। Maldives ने इस सप्ताह इन लोन को किस्तों को चुकाने का वादा किया है, लेकिन इस समय Maldives इस स्थिति में नहीं है कि वो इस लोन की किस्तों को चुका सके। भारत के विदेश मंत्रालय से जब इस मामले पर जानकारी मांगी गई तो उन्होंने इस पर किसी भी तरह की कोई टिप्पणी करने से इनकार कर दिया। वहीं आरबीआई, Maldives सरकार और Maldives मौद्रिक प्राधिकरण ने भी इस पर अभी तक अपनी कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है। ब्लूमबर्ग के आंकड़ों के मुताबिक Maldives को अक्टूबर में लगभग 500 मिलियन डॉलर के बकाया sukuk कर्जे पर 25 मिलियन डॉलर का भुगतान करना होगा। Maldives मौद्रिक प्राधिकरण ने पिछले महीने के अंत में एक बयान में कहा कि वो भारत के साथ 400 मिलियन डॉलर की मुद्रा विनिमय व्यवस्था के लिए काम कर रहा है और जल्द ही इस मामले में कामयाब होने की उम्मीद कर रहा है। Maldives की वर्तमान सरकार भारत विरोधी रवैये के लिए जानी जाती है। जब से Maldives में मुइज्जू सरकार आई है तब से भारत और Maldives के संबंधों में खटास आ गई। लेकिन भारतीय प्रधानमंत्री ने तीसरे कार्यकाल के लिए अपने शपथ ग्रहण में मुइज्जू को बुलाया और वो आए भी। भारत की तरफ विदेश मंत्री एस जयशंकर कुछ समय पहले ही Maldives गए थे और वहां पर कुछ महत्वपूर्ण साझेदारियां भी की थी। हाल ही में Maldives की तरफ से भारत के प्रधानमंत्री पर गलत टिप्पणी करने वाले मंत्रियों को सरकार से बाहर भी निकाल दिया गया। मुइज्जू के भारत आने और भारत के प्रधानमंत्री के साथ बैठक से भारत और Maldives के रिश्तों में एक नए दौर की शुरुआत होगी। अब देखना होगा कि जब राष्ट्रपति मुइज्जू भारत आएंगे तो क्या कुछ उनका रुख होगा। स्पेशल स्टोरी में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।